नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है हमन और आप देख रहे हैं पाइबर बाई इंडिया तुडे और वापिस आ चुको हूँ आपकी लिए एक नया नवेला बैटरी ज्रेंटेस वीडियो लेकर इस बार दो तावड तोड फ्लैक्शिप स्मार्टफोंस के बीच वान प्लस 12 वर्स वीवो एक्स हंडर्ड अब पिछली बार जो मैंने वीवो एक्स हंडर्ड वर्स आइकू ट्वेल्फ का बैटरी ड्रेंटेस वीडियो करा था तो वीवो के लिए यार वो उतना अच्छा बैटरी टेस्ट नहीं निकल के आया पर उसके बाद वीवो फोन को कुछ आपडेट मिले हैं और रिसेंट टाइम्स में बैटरी लाइफ थोड़ी बहुत मुझे लग रही कि इंप्रूब हुई है पर क्या ये इतनी इंप्रूब हो गई है कि भाई वन प्लस ट्वेल्फ को पचार दे तो सवाल वही उठता है कि दोनों पोंस के बीच अगर पफॉर्मन्स और इंडियॉरंस की बात करी जाए तो कौन सा वाला बहतर आप्शन है अंडर 70,000 रूपीज वही पता लगाने वाले हैं इस वाली वीडियो में पर सबसे पहले दोनों ही फोंस के की हाईलाइट की स्पेसिकेशन पर एक नजर माल लो तो वन प्लस 12 में आपको एक हाई स्क्रीन दी गई है पर इस टेस्ट को फेर रखने के लिए मैंने दोनों फोंस पे फुल एच्टी प्लस रेजिशन रखी है और दोनों ही फोंस में डिफरेंट चिप्सेट्स हैं जहां वन प्लस 12 में एक बड़ी बैक्टरी है वीवो में आपको 120 वाट की फास्ट वायर चा साजिंग का भी सपोर्ट दिया गया है कैमरास भी दोनों के मिलते जूलते हाला कि सेंसर दोनों में अलग अलग यूज़ करे गए है और फाइनली वीवो में एक बैटर आईपी रेटिंग आपको दी गई है तो ओवरॉल दोनों फोंस का ने एक सिमिलर प्राइस पॉइंट है और उसी सिमिलर प्राइस पॉइंट को मद्दे नजर रखते वे ना यार मुझे लगता है कि थोड़ा बहुतना वैलियू के मामले में वन प्लस ट्वेल्व मुझे बेटर लग रहा है पर क्या ये इतना बेटर है कि भाई परफॉमंस और इंडूरंस के मामले में इस वी प्रोफाइल एक्टिवेटेड़ एक सेटिंग को भी इनेबल कर दिया जहां पर डिस्प्ले का वाइड बैलेंस एंवाइमेंट के अकॉर्डिंग अडाप्ट कर लेता है इसके लावा लाइट मोड इनेबल है दोनों फोन अपने पीक रिफ्रेश रेट पे रन करें जो की 120 है अफकोस दोनों फोन सेम वाइपाई नेटवर्क से कनेक्टेड है और दोनों की बैटरी 100% चार्ज है तो शुरुआत करते हैं दो घंटे की यूट्यूब वीडियो प्लेबैक के साथ और सच बताओ तो भाई साइड बाई साइड मतलब पता नहीं लगता की कौन सा वाला कौन सा फोन है मतलब 1 प्लस 12 थोड़ा सा वाइड है एक उसका होल पंच थोड़ा सा छोटा है भी वो के कंपारिसन में पर उसके अलावा और कोई डिफरेंस नहीं है डिस्प्ले क्वालिटी की बात करी जाए तो दोनों ही फोन में एक क्लास अमॉलेड डिस्प्लेज दी ग जब ब्राइटनेस की बात करूं तो हाई ब्राइटनेस मोड में दोनों डिस्प्लेज आपको 1500-1600 निट्स तक की ब्राइटनेस देते हैं और काफी ब्राइट है यार ये इंडोर या फिर आउट्डोर यूजज की बात करूं हाला कि जब HDR यूजज की बात आती है तो वहा अभी भी यार मुझे ऐसा कोई content online नहीं मिला है जहां पर मैं 4500 निट्स की बीक ब्राइटनेस को यूटलाइज कर पाऊं तो इधर वे अगर मैं देखो तो OnePlus 12 में आपको एक high resolution का display दिया गया है 4500 निट्स की ब्राइटनेस हाला कि वो content अभी भी available नहीं है 4500 निट्स वाला वहीं भी वो X100 में भी आपको एक equally dazzling display दिया गया है जो की high brightness mode में काफी bright है और अगर HDR use cases वाले content की बात करो तो वो भी आपको online मिल जाएगा साथ ही साथ दोनों ही panels आपकी आँखों के लिए काफी safe है क्योंकि दोनों ही phones में आपको 2160 Hz का PWM dimming support दिया गया है तो दोनों ही phones में भाई आपको बहतरीन displays दी गई है पर efficient वाली display कौन सी है तो भाई दो घंटे बीच चुके है इस test में और अभी Vivo X100 ने lead पकड़ ली है 92% battery आपको यहाँ पर बची हुई है और OnePlus 12 अभी थोड़ा दा बीचे है 89% battery के साथ तो अब चलते हैं वीडियो recording round के तरफ अब हम 1080p 60fps की वीडियो recording करेंगे दोनों फोन्स पे और जब तक devices record करते हैं तो पहले एक नजर मार लोग camera specifications की ओर तो OnePlus 12 में 50MP का primary rear camera OIS के साथ दिया गया है साथी साथ 48MP का ultra wide camera एक 64MP का omnivision OB64B telephoto camera और साथी साथ 32MP का selfie snapper आपको दिया गया है वीडियो की विभाग में rear camera 8K 24fps वीडियो recording सपोर्ट करता है वहीं front पे अब finally आप 4K 30fps वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं बात करी जाए Vivo X100 की तो यहाँ पर भी एक triple camera system है 50MP का main camera है OIS के साथ उसके साथ में आपको मिल रहा 50MP का ultra wide camera सेम 64MP का telephoto camera जो OnePlus 12 में भी है और साथी साथ 32MP का selfie camera वीडियो की विभाग में rear camera में आपको यहाँ पर 4K 60fps का support दिया गया है पर front पे केवल 1080p 30fps video recording का support है जो की पिछले Vivo phones में भी हमने देखा है अब कुछ comparison shots of OnePlus 12 और Vivo X100 से मैंने क्लिक किये हुआ screens पे लगा रहा हूँ आप उनको check out कर सकते हैं अब अगर in-depth इन दोनों phones के camera के बारे में आप जानना चाहते हो तो इनके around कूप सारी videos already channel पे live है आप वह वाली videos जाके देख सकते हो अभी के लिए मुझे comments में बताओ कि भाई आपको कौन से वाले phone की photos ज्यादा better लगी तो दोस्तों तीन घंटे test में बीच चुके हैं और एक ही round के बाद OnePlus 12 ने lead ले ली है 72% battery यहाँ पर बची है वही वी वह एकदम ठीक पीछे है 71% battery के साथ और जहांके आप सोच रहे होगी बाई एक परसंट काफी बड़ा difference है पर वो एक परसंट काफी बड़ा difference है क्योंकि इस second round में OnePlus 12 ने के better और efficient performance दी और मैं सारी details आपको end में बताऊंगा तो चलिए अब time है सबसे demanding round का time है benchmarks रन करने का पर उससे पहले a quick look at the hardware specifications of both phones OnePlus 12 में आपको दिया गया है Snapdragon 8 Gen 3 processor वहीं Vivo X100 में दिया गया है Dimensity 9300 processor दोनों ही phones में 16GB LPDDR 5X RAM है वहीं साथ में up to 512GB की UFS 4.0 storage मिल रही है तो जैसे कि मैंने expect किया था दोनों ही phones में top tier chipsets हैं और काफी incredible scores देखने को मिलते हैं अब सची सची बताओ तो ये वाला जो score है OnePlus 12 का ये सबसे lowest Snapdragon 8 Gen 3 score है जो मैंने अब तक देखा है पर फिर भी about 6700 in multi-core यार अभी भी काफी solid score है बट बात बस इतनी सी है कि Vivo की performance या पर थोड़ी सी better है इवन Antutu की भी बात करूँ तो OnePlus 12 ने यहाँ पर एक बढ़िया 1.93 million का score किया वही Vivo X100 ने थोड़ा सा और आगे उस चीज़ को लेके 2.09 million का score किया पर in the process अगर मैं बताओ तो Vivo X100 ने वह जो थोड़ी heating यहाँ पर देखने को जरूर मिली और इसी वाज़े से मज़े लगता है कि जो 3D mark extreme stress test मैंने next वाला benchmark run किया वहाँ पर OnePlus 12 ने respectable 62.4 का stability score मुझे दिया वही Vivo X100 ने केवल 30.4% का score manage कर पाया इवन अगर CPU throttle test की भी बात करूँ superior thermal management की वज़े से OnePlus 12 ने बिलकुल भी throttle ने किया भाई वही Vivo X100 का score केवल 48% रहा तो benchmarks का breakdown अभी आपकी screens पर live है आप उनको check out कर सकते हो और result से यह साफ दिखता है कि Dimensity 9300 ने test तो बहुत बढ़िया तरीके से start किया था और एकदम toe to toe हो गया भाई Snapdragon 8 Gen 3 के against raw performance और raw output के मामले में पर जहाँ बात आती है sustained performance की under heavy loads वहाँ पर यार 8 Gen 3 एकदम ले ही जाता है round तो दोस्तो चार घंटे test भी चुके हैं और मैं भूल या था कि भाई battery stats भी बताने होते हैं और उससे पहले मैंने gaming round ही start कर दिया बट कोई बात नहीं अभी एक ही race हुई है तो जल्दी से आपको पहले battery stats दे देता हूं तो चार घंटों के बाद OnePlus 12 तो अभी भी lead में हैं बट अब ये lead ना भाई margin जो है बीच में काफी बढ़ चुका है अभी OnePlus 12 43% battery के साथ आगे बढ़ रहा है test में वहीं Vivo X100 में बची है केवल 31% battery तो चलिए आगे बढ़ते हैं और जब बात आती है gaming की तो दोनों ही phones काफी बढ़िया chipsets के साथ आते हैं जो कि मैं आपको अल्री बढ़ा चुका हूँ और दोनों ही chipsets अराम से demanding से demanding game को handle कर सकते हैं मतलब BGMI हो जाए या Call of Duty Mobile हो जाए या इवन Genshin Impact ये सारी games अपनी best settings पे दोनों phones support करते हैं इवन Asphalt 9 अपने full 60fps में high graphics में काफी बढ़िया run करती दोनों phones पे बट Vivo X100 के लिए न भाई सब कुछ अच्छा नहीं है और मैं ऐसा इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि पहली बात दोनों phones काफी capable हैं और starting काफी बढ़िया करते हैं gaming के मामले में पर जब sustained performance की बात आती है वहाँ पर OnePlus 12 definitely एक बहतर option है over the Vivo X100 in fact जब मैंने test किया तो time and again मैंने ये देखा कि OnePlus 12 काफी ठंडा चलता है gaming के वक्त और एक्तम लंबा लंबा आप उस पर games खेल जाओ phone heat up नहीं होता वहीं Vivo X100 heavy loads के under काफी ज्यादा मतलब heat up हो जाता है तो अगर raw power की बात आती है न तो यार कोई भी डाउट नहीं कि Vivo X100 एक solid phone है हाला की OnePlus 12 solid है both in terms of raw power and thermal management और इसी के साथ साथ पांच घंटे इस test पे बीच चुगे है और अभी वी OnePlus 12 लीड में है इस वहां में बचती है 33% battery वहीं Vivo X100 के हालत अभी थोड़ी बुरी होती जा रही है यहां पर बची है केवल 17 प्रतीशत battery तो अब हम इस पाट्रीट इंटेस कंपारेजन के लास्ट राउंड में है जहां पर OnePlus 12 और Vivo X100 पर मैं इस वीडियो को 24% battery के साथ वही Vivo X100 बेरली मतलब यार test point कर पाता है Vivo X100 में बचती है 8% battery अब घंटे वाई घंटे का एक breakdown है battery drain का दोनों ही phones का आपकी screens पर तो जैसे कि आफ फाइनल चार्ट को देख सकते हो एक चीज काफी clear है कि भाई Vivo X100 को भी recent टाइम से software patch पिले पर battery life को नहीं अभी भी मैं best नहीं कहूंगा अगर flagship smartphone space की बात करी जाए तो मतलब अगर हम general stuff की बात करें तो यहां दोनों phones काफी अच्छे हैं और अगर आप मतलब दोनों phones को नहीं लिमिट्स तक ना पुश करो तो endurance दोनों पर अच्छी मिलेगी पर OnePlus 12 और जब आप चार्ट पे नजर मारते हो मैं यह नहीं कहूंगा इसकी battery life एक flagship phone के साब से एकदम बहुत ही बढ़िया है पर definitely यहां पर एक decent performance हमने देखने को मिली और अगर यह आपके लिए enough नहीं है तो भाई यहां पर एक बड़ी battery मिलती है नॉर्मल से भी बड़ी मतलब 6400 IMH की जो इस phone में आपको दी गई है और इस वज़े से नहीं यार OnePlus 12 के पास एक edge जरूर रहता है over the competition in terms of sheer endurance और यह बात भी मत बोलना कि जो एक partly reason है नहीं यार OnePlus 12 की अच्छी battery life का वो केवल battery size नहीं है optimization को भी यहां पर हमें एक credit देना होगा मतलब heavy load के अंडर phone throttle नहीं मारता है and believe it or not जो phone के अंडर 9000 mm square का न वे पर chamber cooling system दिया गया न वो definitely यार अपना काम कर रहा है तो इस वीडियो के लिए इतना ही guys अगर performance और endurance आपका key factor है key deciding factor है एक flagship phone खरीदने के लिए और 70,000 कुछ का आपका budget है तो यार इस वीडियो के साबसे तो मुझे यही समझा रहे है कि OnePlus 12 एक better option है over the Vivo X100 बाकी आप लोग के इस phone इन दोनों फोन के बारे में क्या thoughts है मुझे ब इस वीडियो के लिए है।